वेल दोस्तों, अगर आप लोग भी अपना Airtel Payment Bank के अंदर अपना जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट ओपनिंग स्टार्ट हो चुका है। अब अपना जीरो बैलेंस अकाउंट घर बैठे बैठे आप ओपन कर सकते हो। इसके साथ साथ आपको फ्री में इसका वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने भी अपना एक जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन किया है, जिसमें अभी मैंने four point sixty seven rupees only maintain करके रख रखे हैं। यानी कि ये मेरा बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है। और इस अकाउंट के अंदर यहाँ पे आप देखो मेरे को इसका जो वर्चुअल कार्ड है वो भी इशू करके दे दिया गया है, जिसकी वजह से मैं अपना फ़ोन पे, गूगल पे या फिर यूपीआई की कोई सी भी एप्लीकेशन इंस्टेंट रन कर सकता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप भी घर बैठे बैठे अपना एयरटेल के अंदर जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना। तो दोस्तों, ये वाला अकाउंट ओपन करने के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इनका ऑफिशियल लिंक दे रखा है। वहां से तो भाई सबसे पहले आपको एयरटेल thanks के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले आपको फोन नंबर फिल करने का ऑप्शन आ रहा है। तो भाई आपको फोन नंबर वही डालना है जिसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हो। फोन नंबर एंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास welcome का मैसेज आ चुका है। उसके बाद आपको अपनी लोकेशन की परमिशन, फोन कॉल की परमिशन वगैरह को अलाउ कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हो हम इनके होम पेज पे आ चुके हैं। अब दोस्तों होम पेज पे आने के बाद बहुत से लोगों को यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का ऑप्शन ही नहीं मिलता। तो भाई एक बार मैं आपको बता देता हूँ आपको कहाँ पे एग्जैक्टली जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको नीचे की साइड चार ऑप्शन दिए जाएंगे। यदि आप मैनेज पे क्लिक करते हो आप इनके होम पेज पे आ जाओगे और यहीं पे आपको गेट वॉलेट का ऑप्शन दिख जाएगा। अब देखो भाई अभी तो हम वॉलेट क्रिएट कर लेंगे, लेकिन मैं यहीं पे आपको दिखा देता हूँ कि आपको सेविंग अकाउंट का ऑप्शन कहां से मिलेगा। यहाँ पे जैसे आप मोर पे क्लिक करते हो ना, यहाँ पे आप देख सकते हो बाय न्यू सर्विस के अंदर ओपन Bank account का ऑप्शन दिया जाता है और इसी पे क्लिक करके हम अपना सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे। लेकिन सेविंग अकाउंट ओपन करने से पहले हमको अपना वॉलेट क्रिएट करना है, तो यहाँ पे आपको सिंपली गेट वॉलेट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास डिजिटल सेविंग अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है और इस अकाउंट के यहाँ पे थोड़े बहुत बेनिफिट भी लिखा पड़े हैं जिसको कि आप पढ़ सकते हो। मैं यहाँ पे सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपना वॉलेट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने आईडी प्रूफ के हिसाब से अपना फर्स्ट नेम डालना पड़ेगा, उसके बाद लास्ट नेम डालना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पे कैलेंडर पे सिलेक्ट करके डेट ऑफ बर्थ अपना डाल सकते हो। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी, पिन कोड डाल देना है। अब यहाँ पे आपको एक सिलेक्ट आईडी प्रूफ, इसके अंदर आप अपना आधार कार्ड वगैरह या फिर पैन कार्ड भी दे सकते हो, लेकिन भाई मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड डालना। उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर के अंदर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो उसके बाद सिंपली आपको सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एक एमपिन क्रिएट करना पड़ेगा। अब भाई एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी आप अपने एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करोगे और जब भी आप अपनी एप्लीकेशन से कोई सी भी ट्रांजैक्शन करते हो तो एमपिन हमेशा मांगेगा। तो एमपिन क्रिएट करते वक्त इसको थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाना और हमेशा याद रखना। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने एमपिन सक्सेसफुल क्रिएट कर लिया। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करके कंफर्म कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा वॉलेट सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है। और भाई देखो इस वॉलेट की ना एक लिमिट भी तय की गई है, आप अपने वॉलेट के अंदर नौ हज़ार से ज़्यादा पैसे नहीं रख सकते, ना आप नौ हज़ार से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हो। तो भाई हमारा वॉलेट तो सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको एक्सप्लोर वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हम इनके होम पेज पे दोबारा से आ चुके हैं और हमारा यहाँ पे वॉलेट भी क्रिएट हो चुका है और वॉलेट के अंदर अभी हमने कोई भी पैसे वगैरह ऐड नहीं करे। तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपना अकाउंट अब कैसे ओपन कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो आपको बैंकिंग सर्विस के अंदर चौथे नंबर पे अपग्रेड अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस अकाउंट के जो भी बेनिफिट है वो आपको यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं। जैसे कि आपको इस अकाउंट के अंदर सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा। आप ये अकाउंट के अंदर डेली अपनी ट्रांजेक्शन कर सकते हो। आपको यहाँ पे जीरो बैलेंस अकाउंट की फैसिलिटी मिल जाती है, कोई भी बैलेंस आपको मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड पे भी बहुत सारे बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको सेफ पे का एक सेफ्टी फीचर भी मिल जाता है, जिससे कि आपका जो पैसा है वो सेफ रहेगा। और इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे सिर्फ अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड सबमिट करने की जरूरत है। तो अब यहाँ पे आपको सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। अब इस पेज पे आप देख सकते हो आपको अपना पैन कार्ड का नंबर और आपको अपना आधार कार्ड का नंबर एंटर करना पड़ेगा। और मान के चलते हैं अगर आपके पास आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड नहीं है तो भाई आप यहाँ पे I don't have these document पे क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट को मैनुअली भी या फिर फिजिकली भी अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको इनकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए एक सेल्फी अपनी अपलोड करनी पड़ेगी। तो वही आपको सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने कैमरे की परमिशन को अलाउ कर देना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। अब प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये बोल रहा है कि आपको प्रेस बटन स्टार्ट करना है और उसके साथ आपको अपनी आईज को दो बार ब्लिंक करना है ताकि आपका जो वेरिफिकेशन हो वो ठीक तरह से हो। तो यहाँ पे आपको सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद अपनी आईज को दो बार ब्लिंक करना है और आपको अपनी सेल्फी को अपलोड कर देना है। अब यहाँ पे आपके फोटो को सेंट्रल डेटाबेस से मैच किया जाएगा, तो भाई उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद देख सकते हो ऑटोमेटिक इसने हमको इस वाले पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसने हमारे आधार कार्ड को वेरीफाई करते हुए हमारी बहुत सारी डिटेल यहाँ पे इसने ऑलरेडी निकाल दी है। अगर आपको लगता है कि कुछ उसमें से एडिट करना है तो आप यहाँ पे एडिट वाले बटन पे क्लिक करके उसको एडिट कर सकते हो, वरना आपको इनकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद आपको प्रोसीड पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे एडिशनल डिटेल के अंदर आपको अपनी सबसे पहले एनुअल इनकम बतानी है, यानी कि आप साल के अंदर कितना कमा लेते हो वो अमाउंट आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस बताना है कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो, तो भाई जो भी हो आप अपनी मर्जी के हिसाब से बता सकते हो। उसके बाद आपको अपना ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करना है कि आप सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो या फिर अगर आप स्टूडेंट वगैरह भी हो तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी पर्सनल ईमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई करनी पड़ेगी। उसके बाद ये पूछ रहा है कि क्या आप फिजिकली डिसेबल पर्सन हो, तो भाई देखो अगर आप हो तो येस कर देना, वरना आपको यहाँ पे नो टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो या फिर नहीं, तो भाई यहाँ पे आपको येस पे टिक करके नॉमिनी भी अपना ऐड कर लेना है। और नॉमिनी ऐड करने में ज्यादा कुछ नहीं है, नॉमिनी का नाम, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ वगैरह यही सारी चीजें आपको फिल करनी है। उसके बाद सिंपली आपको प्रोसीड पे टिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा लास्ट स्टेप है और इसके बाद हमारी एक वीडियो केवाईसी की जाएगी। तो वीडियो केवाईसी करवाने के लिए आपको शेड्यूल नाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इनका एक चैट सेक्शन ओपन हो चुका है जिसके अंदर ये पूछ रहे हैं कि क्या आप अभी वीडियो केवाईसी करवाने के लिए तैयार हो। अगर भाई देखो आप तैयार हो तो आपको सिंपली नाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है, अगर आप तैयार नहीं हो तो आपको कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं करना। और वीडियो केवाईसी के अंदर एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा वो आपके एक सेल्फी कैप्चर करेगा, आपका पैन कार्ड की फोटो लेगा और एक आपको सिग्नेचर करके एक ब्लैंक पेपर पे इनको दिखाना पड़ेगा और उसके बाद आपसे वो थोड़े बहुत क्वेश्चन करेगा जिसका कि आपको आंसर देना पड़ेगा और उसके बाद आपकी वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल होने के बाद अकाउंट को सेटअप करने के लिए बोला जा रहा है। तो भाई देखो सबसे पहले ना ये आपको बोलेगा कि आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ इनिशियल फंडिंग करनी पड़ेगी। तो भाई देखो आप ज्यादा टेंशन मत लेना क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो मिनिमम आपको एक रुपए यहाँ पे इनिशियल फंडिंग कर देनी है। इससे Airtel Payment Bank को ये लगेगा कि भाई आप इस अकाउंट को कंटिन्यू बेसिस पे यूज करने वाले हो। तो भाई आप अपने अकाउंट के अंदर एक रुपए डाल देना। मैं यहाँ पे पचास रुपए सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में आपको यहाँ पे जीरो बैलेंस वगैरह की फैसिलिटी मिल जाएगी। उसके बाद आपको एड मनी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो फंडिंग करने के लिए आपके पास बहुत सारे मेथड आ रहे होंगे, आप इनमें से कोई सा भी मेथड सिलेक्ट कर सकते हो और उसके बाद आप अपने अकाउंट के अंदर फंडिंग कर सकते हो। अब देखो भाई जैसे आप फंडिंग कर लेते हो ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है। हमारा Bank account के अंदर जीरो पॉइंट वन थ्री रुपीज पड़े हुए हैं। उसके बाद हमारे यहाँ पे एयरटेल वगैरह की कुछ फैसिलिटी है वो दिखाई जा रही है। और यहाँ पे अगर मैं आपको डेबिट कार्ड क्लिक करके दिखाऊं ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा वर्चुअल डेबिट कार्ड है वो भी हमको जनरेट होकर मिल चुका है। और इस कार्ड के थ्रू अब हम अपना फोन पे, गूगल पे या फिर यूपीआई की कोई सी भी एप्लीकेशन चला सकते हैं। और अगर आप अपना फिजिकल कार्ड मंगाना चाहते हो तो वो भी आप यहीं से मंगा सकते हो, लेकिन भाई मैंने उसके चार्जेस आपको ऑलरेडी बता दिया वीडियो के अंदर।